नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल Nai Umang में। जैसा कि आप सभी को पता है पता है कि अभी आपकी जो क्लासेस चल रही है वो हिंदी व्याकरण की चल रही है और Rajasthan high court group D के लिए। तो इसमें हम रोजाना क्या है चालीस क्वेश्चन करते हैं, जो कि आपका Rajasthan high court group D का सिलेबस है हिंदी व्याकरण का, उसी के अकॉर्डिंग आपके चालीस क्वेश्चन आपको क्या दिए जाते हैं। ये आपका टेस्ट होता है। तो इस टेस्ट में आपको पता चल गया होगी आप किस स्थान पे हो और लॉकडाउन में आपने कितनी पढ़ाई की है और आपका अभी परिणाम है वो क्या निकल रहा है। तो आपके जो जो टॉपिक वीक है उनको अच्छी तरह कवर कर ले। आपको हिंदी व्याकरण की थ्योरी है वो आपको क्या है प्रोवाइड करवा दी गई है और आपको रोजाना एक लिंक भी मिलता होगा डिस्क्रिप्शन में वीडियो के, तो आप वहाँ से क्या रोजाना देखा करो। उसमें जितने भी आपके टॉपिक है उनकी सभी की थ्योरी धीरे धीरे डाली जा रही है और वो थ्योरी आपकी क्या है एग्जाम ऑफ व्यू के हिसाब से देखें अगर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उसको अच्छी तरह से पढ़ें और उसको रोजाना देखा करें। तो चलिए बात करते हैं हिंदी व्याकरण क्लास के बारे में। अब से पहले आपकी छियासठ क्लासें हो चुकी है, आज ये आपकी सतासठवीं क्लास है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। शुरू करने से पहले एक बार फिर से सभी को राम राम। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है और आपको बताना है कि निम्नलिखित में से अनाथ शब्द का विलोम कौन सा है। बताइए निम्नलिखित में से अनाथ शब्द का जो विलोम है वो आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है, तो बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें, जल्दी जल्दी बताएं और इसको नोट डाउन करें। क्या आएगा इसमें? अनाथ का आएगा सनाथ। ऑप्शन नंबर सी अगर आपने किया है तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। बात करते हैं नेक्स्ट की, और नेक्स्ट की बात करने से पहले आपको मैं बता दूं कि बहुत से स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर हमारी इंग्लिश की क्लास है वो प्रोवाइड कराओ, तो आपको क्या रोजाना एक टेस्ट प्रोवाइड करवाया जाता है और उसी वेबसाइट पे करवाया जाता है जो आपको डिस्क्रिप्शन में आपको दी हुई है, और उस पर क्या आप रोजाना अपना इंग्लिश का टेस्ट है वो ज्वाइन किया करें ताकि आपकी इंग्लिश की प्रैक्टिस साथ साथ होती रहे और आप क्या है उसका फ़ायदा उठा सको और आपकी इंग्लिश की जो इम्प्रूवमेंट है वो अच्छी से हो सके। बात करते हैं नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि श्वेत शब्द का विलोम शब्द आपको चुनना है। श्वेत शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? चार ऑप्शन आपके सामने है। अगर आपने ऑप्शन नंबर डी किया है तो बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि संधि का सही विलोम है। संधि का सही विलोम क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने है। और बात करें संधि के सही विलोम की तो इसमें आ जाएगा संधि का आ जाएगा विग्रह। ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा इसमें बिल्कुल सही जवाब। ये पटवारी के एग्जाम में 2015 में पूछा गया था, ये बार बार पूछे क्वेश्चन में आपको करवा रहा हूँ। आपको बताना है कि वहाँ भयंकर दुर्घटना हुई, वहाँ भयंकर दुर्घटना हुई, इसमें आपको रेखांकित पद है वो बताना है। तो वहाँ पर भयंकर दुर्घटना हुई, इसमें आपको रेखांकित पद देने लिखा है, तो इसमें भयंकर मान लेते हैं इसको, ये यहाँ पे आना चाहिए था, भयंकर के नीचे अंडरलाइन होना चाहिए था। तो भयंकर क्या है? भयंकर है एक क्रिया विशेषण, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि दुबई कितना सुंदर देश है, रेखांकित पद है। तो आपको नीचे दिख रहा होगा दुबई कितना सुंदर, सुंदर के नीचे क्या है, रेखांकित शब्द है, यानी अंडरलाइन है, उसमें आपको बताना है कि ये क्या है, पर विशेषण है, संख्यावाची विशेषण है, परिमाणवाचक विशेषण है या फिर विधेय विशेषण है। चार ऑप्शन में से अगर बात करें सही जवाब की तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विधेय विशेषण है। ये क्या है, विधेय विशेषण। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि जो पद क्रिया के होने की रीति या विधि संबंधी विशेष विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं। ये भी पूछा गया था पहले एग्जाम में, और मैं आपको चार ऑप्शन दिखा देता हूँ। रीतिवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण और इनमें से कोई नहीं। तो चार ऑप्शन में से बताइए सही जवाब क्या आएगा इनमें से। ऑप्शन नंबर ए अगर आपने किया है तो आपका बिल्कुल सही जवाब है और आपका एक नंबर वो बिल्कुल पक्का है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपको बताना है। और ये भी क्या है, पटवारी के एग्जाम में पूछा गया था हरियाणा में 2016 में आपका 1 मई को पेपर हुआ था और उसमें ये क्वेश्चन है वो पूछा गया था। इसके बाद ये दो तीन परीक्षा में और में पूछा गया है, ये लेटेस्ट अपडेट नहीं है इसकी। तो इसमें आपको शुद्ध वर्तनी बतानी है, चार ऑप्शन आपके सामने है और बताइए क्या आएगा इसमें। तो बात करें शुद्ध वर्तनी की तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रतिद्वंद्विता, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि सही वर्तनी का आपको चयन करना है। ये एसएससी महिला कांस्टेबल 1 अप्रैल 2016 को पेपर हुआ था, उसमें पूछा गया था। सही वर्तनी आपको बतानी है, चारों ऑप्शन आपके सामने है। तो इसमें अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है लालायित, तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि शुद्ध शब्द का आपको चयन करना है। शुद्ध शब्द का आपको क्या चयन करके बताना है कि शुद्ध शब्द कौन सा है। शुद्ध वर्तनी से संबंधित आपका क्या है, एक बहुत ही अच्छा टॉपिक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये आपके फ्री के नंबर है। अगर आप रोजाना डेली कोई बुक्स या फिर अखबार पढ़ते हो तो आप इनमें से क्या है पूरे में से पूरे नंबर प्राप्त कर सकते हो। तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए है वो क्या आपका बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया का वाक्य कौन सा है। सकर्मक क्रिया का आपको वाक्य बताना है, चारों ऑप्शन है वो आपके सामने है, बताइए क्या आएगा इसमें। सही चुने, अच्छा चुने ताकि आपका एक नंबर है वो आपको प्राप्त हो सके। तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बालिका निबंध लिख रही है, बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, नीचे आपको व्याख्या दे रखी है, इसमें क्या है, सिर्फ इसी विकल्प में क्या है क्रिया चल रही है, अर्थात सकर्मक क्रिया है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है। ये प्री बीएड के एग्जाम में पूछा गया था 2015 में, और इसमें आपको बताना है कि सकर्मक क्रिया का जो प्रयोग है वो, वो कौन से वाक्य में हुआ है। चार ऑप्शन आपके सामने है, और इसमें जो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें, वह चम्मच से खाना खाता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि प्रेरणार्थक क्रिया का प्रयोग हुआ है। प्रेरणार्थक क्रिया का आपको प्रयोग बताना है कहाँ पे हुआ है। चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या आएगा। बताइए चारों ऑप्शन में से अगर बात करें सही जवाब की तो ऑप्शन नंबर अगर आपने डी किया है तो आपका बिल्कुल सही है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि स्त्रीण शब्द के लिए सही वाक्यांश क्या है, यानी वाक्य वाक्यांश के लिए एक शब्द वाला क्वेश्चन है, इसमें ये उल्टा पूछा आपसे, तो बताइए स्त्रीण शब्द के लिए सही वाक्यांश क्या है। सही वाक्यांश का आपको चयन करना है, चार ऑप्शन आपके सामने है, और अगर आपने इसमें ऑप्शन नंबर बी किया है स्त्रियों जैसे स्वभाव वाला बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि ज्ञान प्राप्ति की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं। ज्ञान प्राप्ति की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं। आप देख सकते हैं 2014 में राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा द्वितीय जो श्रेणी की जो लिपिक परीक्षा थी उसमें पूछा गया था। 2015 में उत्तराखंड की जो प्रशासनिक यानी यूपीएससी में पूछा गया था, यूके पीएससी में। तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी अगर आपने किया है जिज्ञासु तो बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि दक्षिण पूर्व के बीच की दिशा को क्या कहते हैं। दक्षिण पूर्व के बीच की दिशा को क्या कहते हैं, 2014 में ये पूछा गया था। आरपीएससी की जो सेकंड ग्रेड क्लर्क की परीक्षा थी उसमें 11 जनवरी को पूछा गया था। तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा, इसमें आग्नेय बोलते हैं उसको। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि दिगंचल शब्द में कौन सी संधि है या फिर ये कौन सी संधि का उदाहरण है। दिगंचल शब्द है वो कौन सी संधि का उदाहरण है। तो इसमें आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी अगर आपने किया है तो बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है सर्वोदय में कौन सी संधि है या फिर सर्वोदय कौन सी संधि का उदाहरण है। चार ऑप्शन आपके सामने है और बताइए क्या आएगा इसमें। सर्वोदय में अगर संधि की बात करें तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा गुण संधि है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि अत्यैश्वर्य कौन सी संधि का उदाहरण है। अत्यैश्वर्य जो कौन सी संधि का उदाहरण है ये आपको बताना है। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने है। तो अगर आपने इसमें ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा उदाहरण भाववाचक संज्ञा का है, यानी भाववाचक संज्ञा का उदाहरण आपसे पूछा है। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने है, बताइए क्या आएगा इसमें।
तो इसमें आ जाएगा व्यक्तित्व, व्यक्तित्व आ जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि कौन सा शब्द संज्ञा है। बताइए कौन सा शब्द है वो संज्ञा है चार ऑप्शन में से। अगर आपने ऑप्शन नंबर ए किया है अपेक्षा तो बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उम्र का हर पड़ाव खास होता है लेकिन बचपन अपने आप में कुछ अलग होता है। तो ये कुछ दे रखा है, ये आपको बताना है कि कौन सा सर्वनाम है, यानी कौन से सर्वनाम का भेद है ये, ये आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन में से अगर बात करें तो चारों ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या आएगा इसमें। तो कुछ कोई क्या होते हैं ये, ये होते हैं अनिश्चय होते हैं, यानी कोई निश्चय नहीं होती है कि इसकी क्वांटिटी कितनी है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। आपको बताना है कि मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे समर्पित और निष्ठावान स्पेस रेखांकित शब्दों में सर्वनाम है, यानी जो मुझे और हमारा, ये दो आपको दिख रहे हैं शब्द, इनमें आपको सर्वनाम बताना है कि कौन सा है। बताइए चार ऑप्शन में से सही जवाब क्या आएगा। तो इसमें आ जाएगा पुरुषवाचक सर्वनाम, ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है फूल तितली को आकर्षित करते हैं, वाक्य में कौन सी क्रिया है। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा है, क्रिया से संबंधित है। फूल तितली को आकर्षित करते हैं वाक्य में कौन सी क्रिया है। तो इसमें आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी सकर्मक क्रिया आ जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि आज भारत का लोकतंत्र विश्व का सबसे बड़ा सफल लोकतंत्र माना जाता है, यानी आज भारत का जो लोकतंत्र है वो विश्व का सबसे बड़ा, बड़ा के नीचे अंडरलाइन है, ध्यान रखना, सफल लोकतंत्र माना जाता है। तो इसमें बताना कि रेखांकित शब्द है वो क्या है, ये बड़ा है वो क्या चीज़ है। तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा, विशेषण है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा उदाहरण अव्ययीभाव समास का है। अव्ययीभाव समास का उदाहरण कौन सा है, चार ऑप्शन आपके सामने है, बताइए सही जवाब क्या आएगा इसमें। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना है तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है यावजीवन शब्द में कौन सा समास है। तो यावजीवन शब्द में आपको समास बताना है, चार ऑप्शन आपके साथ सामने है और आपको सोच समझ कर अच्छी तरह जवाब देना है। तो क्या आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा अव्ययीभाव समास। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि कौन सा उदाहरण अव्ययीभाव समास का नहीं है। बताइए कौन सा उदाहरण है वो अव्ययीभाव समास का नहीं है। चार ऑप्शन में से सही जवाब क्या आना चाहिए इसमें। तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्राप्तोदक, बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि असमुद्र सामासिक पद का विग्रह है, यानी असमुद्र सामासिक पद है उसका आपको विग्रह बताना है और चारों ऑप्शन आपके सामने, बताइए क्या आएगा इसमें। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर इसमें बी किया है तो आपका क्या है ये बिल्कुल गलत है। तो इसमें ए और बी अगर दोनों किए तो आपका क्या है बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि वाक्य में अशुद्धि बतानी है आपको, यानी वाक्य शुद्धि से संबंधित आपका क्वेश्चन है। चार घंटे के आगे अब मैं और आपका इंतजार नहीं कर सकता। इसमें आपको बताना है कि अशुद्धि कौन से पार्ट में है और उस पार्ट को आपको क्या है टिक मार्क कर देना है। तो क्या आएगा एग्जाम में आपसे इसी तरह से पूछा जा सकता है और आपको एक वाक्य दे दिया जाएगा, नीचे आपको क्या चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, तो उसमें भी इस तरह से आपसे पूछ सकते हैं। तो इसमें आपको क्या है आश्चर्य वाली बात नहीं समझनी है और आपको अपने पेपर पे ध्यान देते हुए सही उत्तर देने हैं। तो क्या आएगा इसमें, अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना है बिल्कुल सही है, चार घंटे के बाद आएगा इसमें न की आगे। चार घंटे के बाद क्या है, अब मैं और आपका इंतजार नहीं कर सकता। तो ऑप्शन नंबर ए क्या था, इसमें त्रुटि थी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है सेठ जी बड़े सज्जन पुरुष है। इसमें आपको बताना है त्रुटि कहाँ पे है। सेठ जी सेठ जी है वो क्या एक बड़े सज्जन पुरुष है, तो इसमें आपको त्रुटि बतानी है कहाँ पे है। तो बताइए कौन से पार्ट में से त्रुटि है। चारों ऑप्शन आपके सामने आपको दिखाई दे रहे हैं। अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है बिल्कुल सही है, यहाँ पे बड़े नहीं आएगा, यहाँ पे बहुत आएगा। क्या आएगा, बहुत। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है मेरी दृष्टि में हरिश्चंद्र वही हो सकता है जो मुसीबतों में भी अपनी प्रतिज्ञा के शब्दों पर दृढ़ रहता है। मेरी दृष्टि में हरिश्चंद्र वही हो सकता है जो मुसीबतों में भी अपनी प्रतिज्ञा के शब्दों पर दृढ़ रहता है। इसमें आपको त्रुटि बतानी है कहाँ पर है, चार ऑप्शन आपके सामने है, बताइए क्या आएगा इसमें। तो इसमें आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, अगर आपने किया है बिल्कुल सही किया है। सी में त्रुटि कहाँ पे है, अपनी प्रतिज्ञा पर आएगा, न कि प्रतिज्ञा के शब्दों पर। तो ये के शब्दों था, ये नहीं आना चाहिए था, अपनी प्रतिज्ञा पर आना चाहिए था। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको लोकोक्ति से संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछा है, बताइए कमावे धोती वाला उड़ावे टोपी वाला, लोकोक्ति का अर्थ आपको बताना है। बताइए कमावे धोती वाला और उड़ावे टोपी वाला, इस लोकोक्ति का आपको क्या अर्थ बताना है, बताइए क्या आएगा इसमें। तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, परिश्रमी लोग कमाते हैं और शौकीन उसे खर्च करते हैं, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, आपको बताना है अपने घर में दिया जला के तब मस्जिद में जलाते हैं। बताइए अपने घर में दिया जला के क्या है, उसके बाद क्या मस्जिद में जलाते हैं। तो इस लोकोक्ति का आपको अर्थ बताना है क्या आएगा इसमें। तो इसमें अगर आपने ऑप्शन नंबर ए किया है, पहले अपना स्वार्थ पूरा करके तब परमार्थ किया जाता है, बिल्कुल सही बात है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि एक अनार सौ बीमार लोकोक्ति का अर्थ क्या है। एक अनार सौ बीमार लोकोक्ति का आपको अर्थ बताना है। तो इसमें क्या आ जाएगा, इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, किसी वस्तु की पूर्ति कम किंतु मांग अधिक होना। ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है राम रामायण, हिमालय, जयपुर आदि किस प्रकार की संज्ञा के उदाहरण हैं।
बताइए राम, रामायण, हिमालय, जयपुर आदि किस प्रकार की संज्ञा के उदाहरण है। अगर आपको संज्ञा का टॉपिक है वो आपको विस्तारित रूप से पढ़ना है तो जो आपको टेस्ट आप लगाते हो जिस वेबसाइट से, उसी पर जाकर के आपको हिंदी व्याकरण का एक फोल्डर मिलेगा, उसमें जाकर आप अपने जो जितने भी आपके टॉपिक है हिंदी व्याकरण के वो अच्छी तरह से आपको समझाए हुए उनको अच्छी तरह से आप पढ़ सकते हैं। तो उसको ज़रूर पढ़ना और टेस्ट ज़रूर देना इंग्लिश का। इंग्लिश का टेस्ट आपको वहीं पर मिल जाएगा। तो इसमें आपका क्या आ जाएगा, इसमें ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा, इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है चिड़िया, घोड़ा, कलम, फल आदि किस प्रकार की संज्ञा के उदाहरण है। चिड़िया, घोड़ा, कलम आदि, फल आदि वो किस प्रकार की संज्ञा के उदाहरण है, बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने हैं और अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना है जातिवाचक तो बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है। इस वाक्य में रेखांकित शब्द की आपको संज्ञा बतानी है। बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है, इस वाक्य में रेखांकित शब्द की संज्ञा आपको बतानी है। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने है। तो इसमें आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी भाववाचक संज्ञा, वो आपका बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि इनमें से तालव्य वर्ण है। तालव्य वर्ण आपको बताने हैं कौन कौन से हैं और वर्ण विचार से संबंधित आपकी जो एक पूरी वीडियो बनाई थी उस चैप्टर पे, अगर आपने नहीं देखी है तो उस क्लास को एक बार जरूर देखें। उसका भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको क्या है मिल जाएगा, उसको भी क्या आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लेना है। तो तालव्य वर्ण की बात करें तो कौन कौन से होते हैं तालव्य वर्ण, वो आपको बताना है। चार ऑप्शन है वो आपके सामने है और अगर आपने ऑप्शन नंबर बी किया है बिल्कुल सही जवाब है। च, छ, ज, झ, ये चारों क्या है, ये तालव्य वर्ण है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि इनमें से कंठे वर्ण है। इनमें से जो कंठे वर्ण कौन से हैं वो आपको बताने हैं। चारों ऑप्शन आपके सामने है और बताइए सही जवाब क्या आएगा इसमें, क्या आएगा इसमें। चारों ऑप्शन में से अगर बात करें तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी किया है क वर्ग यानी क, ख, ग, घ, ये चारों क्या है, ये कंठे वर्ण होते हैं। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि इनमें से दंत्य वर्ण है वो कौन से हैं, यानी दंत्य वर्ण आपको बताने हैं कौन से हैं। चारों ऑप्शन आपके सामने है और बताइए सही जवाब क्या आएगा इसमें। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए किया है त, थ, द, ध, ये चारों क्या है, ये दंत्य वर्ण है। एक बार उच्चारित करके देख ले मुँह से, आपको पता लग जाएगा कि कौन से शब्द की वाणी है वो कहाँ से निकलती है। तो ये तो हो गया आपके हिंदी व्याकरण के चालीस क्वेश्चन। अब बात करते हैं, आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि इन चालीस में से आपके कितने नंबर आए, आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें ताकि और भी जो भाई बहन है वो भी हमारे साथ जुड़ सके और वो भी क्या अपनी क्लास है वो क्या है इन क्लासों का फ़ायदा उठा सके। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में आपको बेल आइकन दिखे इसको भी प्रेस कर लेना है ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाला जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आपके जल्द से जल्द क्लास को ज्वाइन कर सको। आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।